हेलो फ्रेंड्स, colourful threads में आपका स्वागत है। आज हम washing machine के लिए कवर बनाएंगे। तीन तरीके के कवर मैं आपको बताऊंगी। तीनों तरीके बहुत ही आसान हैं और हम इसे पुराने कर्टन या बेडशीट से बना सकते हैं। ये जो तरीका मैं आपको बता रही हूँ ये सबसे आसान तरीका है। आपके पास अगर सिलाई मशीन नहीं भी है तो भी आप हाथ से भी इसे बना सकते हैं। किसी भी एक कपड़े, कर्टन या फिर बेडशीट को आप इस तरह से फैला लीजिए। लंबाई आपको जितनी चाहिए पूरी लंबाई की होनी चाहिए और चौड़ाई अगर एक्स्ट्रा है तो उसे हम कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, मैंने पूरी लंबाई में इसे फैला लिया है और चौड़ाई हमारी लगभग सही है। अब चौड़ाई में इसे हम सिलाई कर लेंगे। यहाँ से लेकर नीचे तक हमें दोनों साइड से सिलाई कर लेना है। ये देखिए, कपड़े को मैंने फोल्ड करके रखा है। अब दोनों किनारों पर हमें सिलाई कर लेना है। दूसरी साइड भी सिलाई कर लेंगे। मैंने इसे स्टिच कर लिया है। अब इसे हम मशीन के ऊपर लगा लेंगे। इसे हमें इसी तरीके से उल्टा ही लगाना है। देखिए, इस तरीके से कवर को हमें लगाना है। ऊपर का जो साइड है, सिलाई को हमें साइड वाले पार्ट के बीच में रखना है। तो इस तरह से रखेंगे तो एक कॉर्नर सा बन जाएगा। तो यहाँ पे आप मार्क कर लीजिए, मैं पिन लगा ले रही हूँ और सीधी हमें सिलाई कर लेनी है। यहाँ से यहाँ तक सिलाई कर लेंगे। तो पहले मैं पिन लगा ले रही हूँ। आप चाहे तो हाथ से भी कच्चा कर सकते हैं। उसके बाद उसके ऊपर हम पक्की सिलाई कर लेंगे। दूसरे साइड भी हमें इसी तरीके से कॉर्नर बना लेना है। कॉर्नर कितना बड़ा होगा ये आपके मशीन के साइज़ पर डिपेंड करता है। अब सीधा करके कवर को लगा लीजिए। देखिए, इस तरीके का कवर बन जाएगा। मैंने इसे हाथ से सिला है क्योंकि मुझे दूसरे तरीके का कवर बनाना है, तो मैंने बस आपको इस तरह से हाथ से सिल कर दिखाया है। तो ये बहुत ही आसान तरीका है मशीन या बॉक्स का कवर बनाने का। तो चलिए अब दूसरा तरीका देखते हैं। सबसे पहले ऊपर के पार्ट के लिए हमें कपड़ा कटिंग कर लेना है। चारों साइड से कपड़ा कम से कम दो या ढाई इंच एक्स्ट्रा ज़रूर होना चाहिए चारों साइड से। ऊपर के पार्ट के लिए हमने कटिंग कर ली है। अब लंबाई और चौड़ाई को देखते हुए हमें कपड़ा लेना है। यहाँ पर मैं डबल बेडशीट का यूज़ कर रही हूँ। तो जो लंबाई है वो इस तरीके से हमें नाप लेना है, उतना ही लंबा कपड़ा काटना है, करीब तीन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए। और साइड से कपड़े को घुमाकर हम चौड़ाई देख लेंगे। चारों साइड से हमें कपड़े को चौड़ाई से थोड़ा सा करीब एक या डेढ़ इंच आप एक्स्ट्रा ले लीजिएगा। अब इस तरह से मिलाकर देख लेंगे कि पूरा आ रहा है या नहीं। अगर कम आ रहा है तो कपड़ा इसमें जोड़ लेंगे। ये कपड़ा सिंथेटिक है तो इसके धागे निकल किनारे से निकल जाते हैं। तो सबसे पहले मैं ऊपर से इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी और नीचे से भी फोल्ड करके सिलाई कर लूँगी। नीचे वाला भाग भी हम फोल्ड कर लेंगे और इसकी सिलाई कर लेंगे।
कवर हमें बिल्कुल फिटिंग बनाना है तो यहाँ पर हम देख लेंगे और सिलाई के लिए मार्क कर लेंगे। इस तरह से टाइट पकड़ते हुए निशान लगा लीजिए और ऊपर से लेकर नीचे तक सिलाई कर लेंगे। सिलने के बाद सीधा करके मशीन में इसे लगा लीजिए। ऊपर के लिए जो हमने कपड़ा लिया था, अब इसको चारों साइड से हम फोल्ड करेंगे और सिलाई कर लेंगे। इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा फोल्ड करते हुए हमें चारों साइड सिल लेना है। अब एक साइड से हम जो नीचे वाला कवर है उसके साथ इसे हम स्टिच करेंगे, बाकी तीन साइड खुले रहेंगे। कपड़े को हमें जो नीचे वाला पार्ट है उसके ऊपर रखना है इस तरीके से और उसके ऊपर हमें सिलाई कर लेनी है। यहाँ से लंबाई में सिलाई कर लेंगे। देखिए इसे हमने सिल लिया है, तीन साइड से ये खुला है। अब इसमें हमें ज़िप लगानी है, तो इसके ज़िप के लिए मेज़रमेंट ले लीजिए, तीनों साइड का मेज़रमेंट हम ले लेंगे। कपड़े का हमें मेज़रमेंट लेना है, मशीन का नहीं लेना है। तो जो ऊपर वाला पार्ट है उसमें थोड़ा सा ज़िप को हम एक्स्ट्रा ले लेंगे और यहाँ से ज़िप को नीचे रखकर और कपड़े को ऊपर रखेंगे, ज़िप को नीचे रखेंगे और सिलाई करना शुरू करेंगे। यहाँ से लेकर दूसरे किनारे तक हम इसे सिल लेंगे। उसके बाद सिलाई करने के बाद ज़िप को हमें खोल लेना है और जो नीचे वाला पार्ट है उसे हमें यहाँ से लेकर दूसरे किनारे तक सिलाई कर लेना है। तो ज़िप लग जाएगी। उसके बाद आप रनर डाल लीजिए और जो एक्स्ट्रा किनारे से हम ज़िप लेंगे उसकी सिलाई कर लेंगे। अगर आप बिना ज़िप के कवर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए एक और आसान तरीका है। यहाँ पर मैंने कपड़े की स्ट्रिप ली है, लगभग पाँच इंच ये चौड़ी है और एक साइड मैंने इसे फोल्ड करके सिल लिया है। इसमें इस तरह से हमें प्लेट बनानी है, फ्रिल बनाएंगे इसकी। इस फ्रिल को हम मशीन के कवर के साथ सिल लेंगे। ऊपर का जो पार्ट है उसके तीनों साइड में फ्रिल को हमें लगा लेना है इस तरीके से। तीनों साइड हम सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए बिना जिप का ये कवर बन गया है। जब भी कपड़े धोने हो तो बस इसे पीछे की साइड कर लीजिए और जो हमने फर्स्ट वाला कवर बनाया था उसे जब हम कपड़े धोएंगे तो पूरा निकालना पड़ेगा और उसके बाद उसे पूरा लगाना पड़ेगा। तो ये वाला ज़्यादा आसान है और आप जिप भी लगा सकते हैं इसमें। ये देखिए मशीन का कवर बनकर तैयार हो गया है। तीन तरीके मैंने आपको बता दिए हैं। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन सा तरीका आपको पसंद आया है। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।